हेलो दोस्तों, स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल mothersglee पर। तो दोस्तों, आपने postpartum शब्द तो काफ़ी बार सुना होगा, लेकिन इसका अर्थ क्या होता है और इससे जुड़ी क्या-क्या समस्याएँ होती हैं वो हम आज के वीडियो में बात करेंगे। आज का वीडियो होने वाला है postpartum क्या होता है, postpartum depression किसे कहते हैं और postpartum पीरियड में हम अपनी self-care, fitness और mental health को किस तरीके से इम्प्रूव कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, postpartum एक ऐसा शब्द है जो pregnancy के बाद के समय को दर्शाता है। इसे हम नॉर्मली postpartum पीरियड भी कहते हैं। postpartum जो है नई माताओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि यह पीरियड में उनके शारीरिक, भावनात्मक और मानसिक स्वास्थ्य की देखभाल का समय होता है, जब वे अपने नए जन्मे बच्चे की देखभाल कर रही होती हैं। Postpartum समय में माता की जो इम्यूनिटी होती है वो काफ़ी वीक हो जाती है और वह अक्सर नींद की कमी और थकान को महसूस करती हैं। इस समय में मानसिक चुनौतियों का सामना भी किया जा सकता है, जिसे कि हम postpartum depression भी कहते हैं। Postpartum समय में महिलाएँ जो है अक्सर डॉक्टरों की सलाह लेती हैं ताकि वे अपने शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य का सुधार कर सकें और जो अपना मदरहुड है उसे अच्छे से इंजॉय कर सकें। दोस्तों, postpartum depression भी postpartum से ही जुड़ी एक समस्या होती है। ये एक मानसिक स्वास्थ्य की समस्या होती है जो कि pregnancy के बाद माताओं में हो सकती है। इसका मतलब होता है कि यह डिप्रेशन जो माताओं में पैदा होता है, खासकर डिलीवरी के बाद जो होता है, उसे हम postpartum depression कहते हैं। इसके जो मुख्य लक्षण होते हैं वो इस प्रकार से होते हैं। पहला होता है आपके अंदर डिप्रेशन की भावनाएँ आ जाती हैं, जैसे कि उदासी, निराशा, बेसब्री की भावनाएँ। दूसरा, आपकी नींद की समस्या काफ़ी बढ़ने लगती है, क्योंकि नए बच्चे के जन्म के साथ आपको नींद की कमी होना स्वाभाविक होता है। इसके कारण भी आपका डिप्रेशन बढ़ सकता है। तीसरा है, खुद को आप अच्छा महसूस नहीं करवा पाती हैं। इसमें जो है आत्मसम्मान की कमी आपको महसूस होती है। चौथा लक्षण होता है कि आपको बिना कारण ही चिंता और घबराहट महसूस होती है। पांचवा लक्षण होता है कि आपको भोजन में रुचि कम हो जाती है या आपकी भोजन में रुचि ही बदल जाती है। हो सकता है पहले आपको काफ़ी कुछ चीज़ें अच्छी लगती हों खाने में, लेकिन postpartum depression के दौरान आपको वो चीज़ें अच्छी ना लगें या आपकी रुचि काफ़ी हद तक कम हो जाती है भोजन में और आपको खाने का बिल्कुल भी मन नहीं होता है।
आपको छठा लक्षण देखने को मिलेगा कि कई माताओं में ये देखने को मिलता है कि वो बच्चे के साथ बंदूक के खिलौने का भी इस्तेमाल करने लगती हैं और अपनी और अपने साथ साथ बच्चे की भी देखभाल में बहुत लापरवाही करती हैं। सातवां लक्षण दोस्तों आपको देखने को मिलता है कि सामाजिक अलगाव होता है। इसमें आपको दूसरों से बात करने का मन नहीं करेगा, आप दोस्तों और परिवार से दूर होते जाएंगे, सामाजिक संबंधों में कमी का अनुभव करेंगे। दोस्तों postpartum depression के दौरान भी महिलाएं जो हैं अक्सर डॉक्टर की सलाह लेती हैं और उपयुक्त इलाज से इस समस्या का समाधान किया जा सकता है ताकि माँ और उनके बच्चे के बीच में पॉजिटिव और स्वस्थ संबंध बन सके। Postpartum पीरियड के दौरान अपनी self-care पर ध्यान दें, अपनी fitness पर ध्यान दें और अपनी mental health पर ध्यान दें, क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण पहलू हैं। बच्चे के पैदा होने के साथ आने वाली चुनौतियों का सामना करती हैं। नई माताओं को इन सभी चीज़ों पर खास ध्यान देना चाहिए, जिसमें आता है सबसे पहले self-care यानी आत्म देखभाल। self-care में नई माताओं के लिए शारीरिक और भावनात्मक भलाई की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। नई माताओं को पूरा आराम करना चाहिए और एक नए जन्मे बच्चे के साथ नींद अक्सर सीमित हो जाती है, इसीलिए बच्चे के साथ सोते समय ही आराम करने की कोशिश करनी चाहिए। और ये हमारे बड़े बूढ़े भी कहते हैं कि जब भी बच्चा सोए आप भी थोड़ा सो जाइए, जिससे कि आपकी बॉडी को भी थोड़ा रेस्ट मिलेगा। दूसरा होता है आप अपने पोषण को महत्व दें। आप ऐसी डाइट लें जो कि आपके और आपके होने वाले बच्चे दोनों के लिए ही ऊर्जा पैदा करे। आप बैलेंस डाइट खाइए, संतुलित भोजन खाइए, जिससे कि आपको एनर्जी मिलती रहे और आपके postpartum depression से भी आप बाहर आ जाएं। दोस्तों देखा गया है कि जब नई माताएं होती हैं और छोटा बच्चा होता है तो उनको जो है सपोर्ट की बहुत ज़रूरत होती है। तो इस केस में आप जो है हेल्प मांगने से बिल्कुल भी हिचकिचाएं नहीं और ख़ुद को थोड़ा रेस्ट दें और थोड़ी देर के लिए आप बच्चे को घर में किसी को भी दे सकते हैं देखने के लिए, जिससे कि आपको थोड़ा रेस्ट मिल सके। ये बहुत ही ज़रूरी होता है क्योंकि जब माँ अप अच्छा फील करेगी तो वो बच्चे को भी अच्छा फील कराएगी और उसकी देखभाल भी बहुत अच्छे से रखेगी। दूसरा, नई माताओं को अपनी fitness पर भी काफ़ी ध्यान देना चाहिए। आप postpartum पीरियड में जो एक्सरसाइज करेंगे वो काफ़ी सावधानी पूर्वक आपको करनी चाहिए और किसी ट्रेनर के अंडर ही आपको करना चाहिए। आपको पहले ही बहुत हैवी एक्सरसाइज से स्टार्ट नहीं करना है, आपको धीरे से स्टार्ट करना है। जैसे आप स्टार्टिंग में आप वॉकिंग कर सकते हैं और धीरे धीरे इस प्रोसेस को बढ़ा सकते हैं। पहले आप टेन मिनट्स की वॉकिंग कर सकते हैं, फिर उसे धीरे धीरे बढ़ा सकते हैं।
आप इसमें जो है पेल्विक फ्लोर जो एक्सरसाइज होती है वो आप कर सकते हैं। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट होती है postpartum में, खासकर ये उन महिलाओं के लिए भी है जिनका मिसकैरेज हो गया है और उसके बाद जो है वो postpartum पीरियड में है, ये उनके लिए भी काफ़ी अच्छा माना जाता है। तीसरा आता है कि आपकी mental health कैसी है, आपका मानसिक स्वास्थ्य कैसे आप उसको सुधार कर सकते हैं। Postpartum depression में क्या होता है, चिंता सामान्य होती है। ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण लक्षण होता है जो कि नई माताएँ महसूस करती हैं। आप अपनी चिंता के लक्षणों को पहचानें और उसे आवश्यक होने पर उसके लिए मदद लें। आप अपना सपोर्ट का एक नेटवर्क बनाएं, जैसे दोस्त हो गए आपके, परिवार हो गए, या एक कोई भी मानसिक जैसे साइकियाट्रिस्ट हो गए। आप अपनी जो आप फील कर रहे हैं उसको आप शेयर करें, आप अपने अंदर ना रखें, वो हेल्प मांगें, आप सपोर्ट मांगें। सपोर्ट मांगे में बिल्कुल भी हिचकिचाएं नहीं। आपकी जो फेवरेट हॉबी है उसके लिए आप समय निकालें। आपकी जो भी फेवरेट हॉबी है, जो भी आपको करना पसंद होता है, जिससे कि आप रिलैक्स महसूस करती हैं, जिससे कि आपका माइंड रिलैक्स हो जाए, वो आप काम कर सकती हैं। या आप जो है मेडिटेशन के लिए टाइम निकालें, जिससे कि आपकी mental health काफ़ी इम्प्रूव होती है। तो आज हमने वीडियो में चर्चा की कि postpartum क्या होता है, postpartum depression क्या होता है और उसके लक्षण क्या होते हैं और किस तरीके से हम postpartum पीरियड में अपनी self-care और fitness पर ध्यान दे सकते हैं। तो दोस्तों, आपको ये आज का वीडियो कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।